Hello and welcome to online school India for library science. आपका एक बार फिर से online school India for library science में जोरदार स्वागत है। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा आज आपको ये बताने के लिए आया हूँ कि वास्तव में लाइब्रेरी साइंस को कैसे पढ़ा जाए, ठीक है ना। तो सबसे पहले आज आप सभी विद्यार्थी जो राजस्थान लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड भर्ती परीक्षा 2022 की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। My dear student, आज हम जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। हम एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके बारे में हम जो है चर्चा करने वाले हैं, वो आपके यूनिट थ्री जो आपका नवीनतम सिलेबस आया है, नवीनतम सिलेबस का जो यूनिट थ्री है, ध्यान दीजिए इधर कौन सा है, नवीनतम सिलेबस का जो है आपके यूनिट थ्री का जो है सेकंड है। कौन सा टॉपिक है अभी? सेकंड टॉपिक है। सेकंड टॉपिक का नाम है general theory of library classification, मतलब पुस्तकालय विज्ञान के सामाजिक, सॉरी पुस्तकालय विज्ञान के सामान्य सिद्धांत। ये यूनिट थर्ड का जो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक में से आपके परीक्षा में चार से पांच क्वेश्चंस जरूर पूछे जाएंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपको आज बता रहा हूँ। इस टॉपिक में से ये वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, करीबन एक घंटा का टॉपिक है, लेकिन एक घंटे का टॉपिक पढ़ने के बाद ये आपको श्योर हो जाएगा कि वास्तव में चार से पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके अंदर बनने वाले हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसके अंदर हम बहुत सारे लोगों के बारे में जो लाइब्रेरी साइंस से जुड़े हुए हैं ना लोग, बहुत सारे लोगों के बारे में हम जा, उनके बारे में जानेंगे। उन्होंने कौन सा प्रिंसिपल दिया, सिद्धांत कौन सा दिया, उन्होंने कौन सी किताब लिखी थी, किस सन में, कौन सी वर्गीकरण वर्गीकरण पद्धति का आविष्कार किया, वो सारी चीज़ें हम इसके अंदर जानने वाले हैं। तो हमारा टॉपिक क्या है? General theory of library classification, पुस्तकालय विज्ञान के सामान्य सिद्धांत। वीडियो शुरू करने से पहले आज मैं इस क्लास के माध्यम से हमारे पुस्तकालय संघ राजस्थान के अध्यक्ष श्रीमान कमल जी कनवारिया साहब को मैं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने कुछ ही दिनों पहले अपने यूट्यूब के अपने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर उन्होंने मेरा नाम लेकर उन्होंने प्रशंसा की, मेरे कार्य की, मेरी टीचिंग जो है शैली है, टीचिंग स्टाइल है उनकी, और जो मैं प्रयास कर रहा हूँ लाइब्रेरी साइंस में बच्चों को निःशुल्क यूट्यूब चैनल पर जो है पढ़ाने के लिए जो कंटेंट उपलब्ध करा रहा हूँ, उन्होंने जो है मेरी क्लास को देखा, मेरे कार्य को उन्होंने जो है अच्छी तरह से समझा, ठीक है ना, इसलिए उन्होंने मेरी प्रशंसा की है अपने यूट्यूब चैनल पर आकर। इसलिए सबसे पहले मैं कमल जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। दोस्तों, कमल जी ही कमल जी कमल जी कनवारिया साहब जो हैं वही राजस्थान के अंदर एक एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने जो है लाइब्रेरी साइंस के लिए कुछ करने के लिए उन्होंने दृढ़ निश्चय किया है। पहले भी वो अच्छा काम करते थे, आज भी कर रहे हैं, और उम्मीद करता हूँ जो है आगे आने वाले समय में भी वो हमारे साथ लाइब्रेरियन जो है लाइब्रेरी साइंस के साथ जुड़े रहेंगे, ऐसी मैं उनसे उम्मीद करता हूँ। ठीक है, तो आइए हम शुरू कीजिए, शुरू करते हैं अपन, ध्यान दीजिए। तो हमारा टॉपिक का नाम क्या है? पुस्तकालय विज्ञान के सामान्य सिद्धांत। देखिए ये हमारा जो है सिलेबस है, ठीक है ना। हमने इससे पहले वाले वीडियो में अगर किसी ने ये थर्ड यूनिट का सिलेबस अगर आपको समझ में नहीं आया है कि इसके अंदर क्या क्या टॉपिक है, कौन कौन से टॉपिक आए, तो हमारा जो पुराना जो है इससे पहले वाला जो वीडियो है वो उस वीडियो का नाम है, इसके अंदर लिखा हुआ है स्पाइसेस, ये रहा, ये पहला जो टॉपिक है, सुनिए इधर, ये पहला टॉपिक हमने पढ़ा था स्पाइसेस ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, पुस्तकालय वर्गीकरण की प्रजातियां। लेकिन आज जो हम पढ़ रहे हैं general theory of library classification, मैंने अभी बताया था, ये हमारा दूसरा टॉपिक है। पहला टॉपिक हमने पढ़ लिया है। इस टॉपिक को देखना चाहते हो तो हमारे इसी यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी यूट्यूब चैनल पर आपको ये मिल जाएगा। तो इसके जब ये टॉपिक शुरू करेंगे ना, उससे पहले हमने पूरे सिलेबस को जो है एनालिसिस किया था, क्योंकि आजकल सबसे बड़ी समस्या है कि 90% जो, जो स्टूडेंट्स हैं वो सिलेबस को एनालिसिस नहीं करते हैं। जिस दिन स्टूडेंट ने सिलेबस को एनालिसिस कर लिया तो समझ लीजिए वो अपनी जंग 50% उसी समय जीत, जीत जाएंगे, ठीक है ना। कंपटीशन वो उनका 50% उसी समय जीत जाएंगे, कंपटीशन को जीत लेंगे, लेकिन एनालिसिस नहीं करते। इसलिए जो मैंने पहला वीडियो इसमें इसके अंदर बता दिया है। आज हम शुरू करें, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है general theory of library classification, पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको फिर से कह रहा हूं, और जो भी विद्यार्थी मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको एक कड़वा सच बताने वाला हूं, चाहे आप पस-, ये बात आपको पसंद आए या नहीं आए, लेकिन मैं आपको एक कड़वा सच बताने वाला हूं। अगर आपको सिलेक्शन चाहते हो लाइब्रेरी साइंस में, अगर आप लाइब्रेरियन बनना चाहते हो, ठीक है ना, मैंने भी बहुत सारे प्रयास किए थे। 16 वाली भर्ती में कमल जी के साथ था, कमल जी का सिलेक्शन हो गया था, लेकिन मेरा अनफॉर्चुनेटली एक सवाल से मैं रह गया था। फिर 2017 में भी केवी में इंटरव्यू दिया, 18 में भी केवी में इंटरव्यू दिया, लेकिन वो पता नहीं अनफॉर्चुनेटली उसमें नहीं हुआ था। लेकिन 2018 वाली वैकेंसी मेरा सिलेक्शन हो गया था और अच्छे रैंक की वजह से जो है मुझे अपने घर के पास ही स्कूल मिल गई थी। तो मैं मेरे सिलेक्शन होने का सबसे बड़ा राज क्या है बताऊँ मैं आपको? सबसे बड़ा राज ये है कि जब भी आप पढ़ो, चाहे मेरा आप मैं आप मेरे वीडियो को देख रहे हो, सबसे पहले अगर आप वास्तव में सिलेक्शन होना चाहिए, होना चाहिए आपका, आप अपने <clears throat> इस लाइब्रेरियन भर्ती में सिलेक्शन होना, सिलेक्शन सेलेक्ट सेलेक्टेड होना चाहते हो तो आप एक काम कर लीजिए, आप जो मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं अपने हाथ में एक पेन ले लीजिए और अपने पास एक रजिस्टर जो है ज़रूर ले लीजिए। जो भी चीज़ मैं लिखा रहा हूँ अगर उस समय हाथों हाथ अपने रजिस्टर में नोट्स बना लीजिए, ठीक है ना। और जो अपने हाथों से अगर आपने नोट्स बना लिया तो जो अपने हाथों से अगर आपने जो भी चीज़ लिखी फिफ्टी परसेंट तो आपको उसी समय याद हो जाएगी। फिर तो आपको रिवीजन करोगे एक दो बार तो सौ परसेंट याद हो जाएगी। तो अगर आप वास्तव में सिलेक्शन चाहते हो तो मेरा एक काम ये कर लेना, जब भी आप पढ़ो, चाहे किताब पढ़ो, चाहे मेरा वीडियो देखो, चाहे कुछ भी देखो आप, ठीक है ना, लेकिन आपके पास पेन, क्वालिटी पेन होना चाहिए, पेन की भी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं चलते चलते ये खत्म हो जाए, ठीक है ना। और आपके पास कम से कम क्लासमेट का रजिस्टर होना चाहिए, और कोई भी चीज़ आप लिख रहे हो तो उसको आप नोट्स बनाएं। जिस दिन आप नोट्स बनाना सीख लोगे अपने रजिस्टर अपने हाथों से, उस दिन आपका सिलेक्शन दुनिया में कोई नहीं रोक सकता है। ये सबसे ज़्यादा बच्चों की कमी है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, वो वीडियो सामने चलाना शुरू कर देते हैं, नोट्स नहीं बनाते। अपने खुद के हाथों से नोट्स बनाना सीखो आप, तो ही जीवन में आप सफल होगे, ध्यान रखना, ठीक है ना। ये सबसे इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन होने के लिए। तो आइए हम शुरू करते हैं ये टॉपिक। इस टॉपिक में चार से पांच क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। मैं इस वीडियो के अंदर ही बता दूंगा कि कहाँ से क्वेश्चन बनेगा, कैसे क्वेश्चन बनेगा, तो आप जरूर इसको नोट कीजिए। तो पुस्तकालय वर्गीकरण की, पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है कि आपका टॉपिक का नाम ही देखा होगा आपने कि लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, पुस्तकालय वर्गीकरण। तो पुस्तकालय वर्गीकरण भी, पुस्तकालय वर्गीकरण की बहुत सारे लोगों ने उनकी परिभाषाएं दी है। तो एक सवाल इसमें से पांच सवाल आएंगे बोर्ड में, पेपर में, एक सवाल तो इसकी परिभाषा का बन जाएगा, कि पांच अलग अलग लोगों ने परिभाषा दी है तो एक की परिभाषा जरूर पूछी जाएगी परीक्षा के अंदर। अब परिभाषा को कैसे याद करना है इसकी ट्रिक मैं आगे बताने वाला हूं, ध्यान दीजिए। क्लासिफिकेशन शब्द की उत्पत्ति कौन सी भाषा से हुई भाई? लेटिन भाषा से हुई थी। कौन सी भाषा से हुई थी? लेटिन के क्लासिस शब्द से। कौन से शब्द से भाई? क्लासिस। कौन से शब्द से हुई थी भाई? क्लासिस शब्द से हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट है, आप पहली ही लाइन में आपके दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, बन गए। पहला क्वेश्चन क्या आएगा बता कि क्लासिफिकेशन शब्द की जो है, सॉरी क्लासिफिकेशन शब्द जो शब्द की उत्पत्ति कौन से भाषा से हुई थी। पहला सवाल क्या बनेगा कि क्लासिफिकेशन शब्द की उत्पत्ति कौन से भाषा से हुई। Option A Greek, option B English, option C French और ऑप्शन डी लैटिन। तो आपको पता होना चाहिए क्लासिफिकेशन जो है शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुई थी। सवाल नंबर एक। सवाल नंबर दूसरा क्या होगा कि क्लासिफिकेशन शब्द की उत्पत्ति उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी। क्लासिफिकेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी? तो किस शब्द से हुई थी भाई? क्लासेस शब्द से हुई थी। ये एक बार सवाल आया था डीएसएसबी के अंदर आया था कि क्लासिफिकेशन की उत्पत्ति लेटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी। तो पहला ऑप्शन में था ये वर्ड लिखा हुआ था क्लासिक, और ऑप्शन में बी था क्लासिस, ठीक है ना भाई, ठीक है ना, सॉरी हाँ ठीक है। ऑप्शन पहले में क्या था क्लासिक, और ऑप्शन बी में क्या था क्लासिस। अब उस समय लोग इतने कंफ्यूज हो गए थे, ठीक है, मैंने पेपर देखा तो मैं भी कंफ्यूज हो गया था, अब यार क्लासिस है या क्लासिक, क्लासिक है। तो ध्यान रखना है इसमें सी और इसमें आप पीछे क्या दिया होगा, एस दिया होगा। तो ध्यान रखना हमेशा इसका उत्तर क्या होगा, क्लासिस होगा, क्लासिक नहीं होगा। क्योंकि कई बार हम पढ़ते हैं ना तो वही दुरुस्त जो है जल्दीबाजी में पढ़ लेते हैं, तो जब ऐसा ही सवाल आता है तो वहां पर सिर्फ एक, एक अक्षर का फर्क था, एस का और सी का, तो इतना कंफ्यूजन होया कई बार लो, लोग है ना इसमें गलत कर बैठते हैं। तो आपको ध्यान रखना इसको पढ़ा जाता है क्लासिस, ध्यान रखना। ये सवाल आया था डीएसएसबी के अंदर कि क्लासिफिकेशन लेटिन भाषा के किस शब्द से बना था, तो ठीक है ना, तो क्लासिस शब्द से बना था, ये ऑप्शन नहीं होगा, ध्यान रखना। समझ आ गया भाई, दो क्वेश्चन हो गए। अब देखिए आप इधर अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, इसको भी लगा दीजिए कि क्लासिफिकेशन का पिता किसको माना जाता है भाई, अरस्तु को माना जाता है। अगर खाली आपको इतना ही पूछ ले कि वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है, कि अरस्तु को कहा जाता है। अगर मान लो वहां पर पूछ ले आपको सवाल ऐसा आ जाए कि आधुनिक, आधुनिक वर्गीकरण के पिता, ठीक है, फादर ऑफ मॉडर्न क्लासिफिकेशन, अगर वह पूछ ले आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन है, तो आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन हो गए भाई, मेलविन डीवी साहब थे। कौन थे भाई, मेलविन डीवी साहब। अगर केवल इतना पूछ ले कि वर्गीकरण का पिता तो हो जाएगा आपके अरस्तु, लेकिन ये पूछ ले आधुनिक वर्गीकरण के पिता, तो आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन हो गए, मेलविन डीवी साहब को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है कि विश्व की सबसे प्राचीन और सबसे पुरानी पद्धति जिसका नाम क्या है भाई, डीडीसी। सवाल ये भी आया हुआ है कि विश्व की सबसे प्राचीन और सबसे पुरानी पद्धति कौन सी है, डीडीसी, जिसको स्थापना की गई अठारह सौ छिहत्तर में, किसके द्वारा, मेलविन डीवी के द्वारा। इसलिए मेलविन डीवी को आधुनिक वर्गीकरण के पिता अर्थात फादर ऑफ मॉडर्न क्लासिफिकेशन कहा जाता है। आधुनिक वर्गीकरण के पिता किसको कहा जाता है, मेलविन डीवी को। और खाली आ जाए भाई जो है वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है, अरस्तु को कहा जाता है। समझ आ गया भाई, दो ऊपर और दो, चार सवाल बन गए आपको। मैं बता रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है टॉपिक, यूनिट थर्ड का ये इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर आपके करीब करीब इस टॉपिक के अंदर करीब करीब साठ क्वेश्चन बनते हैं। कितने बनते हैं भाई, साठ क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान रखना।
ठीक है, इस टॉपिक के अंदर अंदर से आपके कितने क्वेश्चन बनेंगे? सिक्सटी क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट। सिक्सटी से सेवेंटी भी बन सकते हैं, ठीक है ना। सिक्सटी तो मैंने इस टॉपिक में से साठ क्वेश्चन मैंने बना लिए हैं, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में जो हम आएंगे तो इस टॉपिक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में एनालिसिस करेंगे और उसमें से पांच क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। जी ध्यान दीजिए आगे। सामान्य वर्गीकरण में हम वस्तुओं एवं विचारों को एक सुनियोजित क्रम में व्यवस्थित करते हैं। तो ध्यान दीजिए आप, जो पुस्तकालय वर्गीकरण है यह सामान्यतः जो वर्गीकरण शब्द को दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है। मतलब वर्गीकरण के दो सामान्य अर्थ हैं, एक तो होता है, एक तो सामान्य वर्गीकरण करते हैं हम और दूसरा हम क्या करते हैं भाई पुस्तकालय वर्गीकरण करते हैं। अब सामान्य वर्गीकरण क्या होता है और पुस्तकालय वर्गीकरण क्या होता है, इसके बारे में मैं आपको अभी समझाऊंगा। पहले अपन देखते हैं कि सामान्य वर्गीकरण में हम वस्तुओं एवं विचारों को एक सुनियोजित क्रम में व्यवस्थित करते हैं। जो जनरल क्लासिफिकेशन होता है सामान्य वर्गीकरण में, जो भी लाइब्रेरी के अंदर किताबें आती हैं उनके ऊपर जो है संख्या लिखकर और उसको अपन रख देते हैं, ठीक है ना। अर्थात वस्तुओं और सत्ताओं की उनकी विशेषताओं के आधार पर पहचान करना, उनके वर्ग बनाना तथा इन वर्गों को किसी सहायक क्रम में व्यवस्थित करना होता है। किंतु पुस्तकालय वर्गीकरण में हम प्रलेखों का वर्गीकरण करते हैं और ये वर्गीकरण करते समय हमारा उद्देश्य प्रलेख, प्रलेख को इंग्लिश में क्या कहते हैं, डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट को अत्यधिक सहायक एवं स्थायी क्रम में व्यवस्थित होता है। तो ये जो परिभाषाएं थी ये थी कि भाई सामान्यतः वर्गीकरण शब्द दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। वर्गीकरण को दो अर्थों में लिया जाता है। दो अर्थ कैसे? पहला तो हो गया सामान्य वर्गीकरण और दूसरा होता है पुस्तकालय वर्गीकरण। अब सामान्य वर्गीकरण क्या होता है? जब मेरा सिलेक्शन हुआ था, जब मेरी पोस्टिंग मुझे मिली थी मेरे घर से बीस पच्चीस किलोमीटर कोई गांव में हिंदी मीडियम स्कूल में, तो वहाँ जब मैं लाइब्रेरियन लगा वहाँ पर, तो वहाँ पर जो मैंने देखा सबसे पहले जाते ही मैंने जो है सारी किताबें देखी। उस किताबें सारी किताबें जो देखी मैंने, तो उस लाइब्रेरी में करीबन मेरे से पहले चौदह सौ दस किताबें थी। कितने किताबें थी? चौदह सौ दस किताबें थी, ठीक है। तो उसके बाद और कुछ गवर्नमेंट के द्वारा हर साल वहाँ पर किताबें आती हैं, तो वहाँ पर पंद्रह बीस किताबें और पड़ी थी। अब उनका मुझे वर्गीकरण करना था। क्या करना था? वर्गीकरण करना था। तो चौदह सौ दस किताबें थी, ठीक है ना। तो उसको आगे मुझे ऐड करना था, तो उसमें क्या था, कुछ नहीं करना, जो भी बीस किताबें आई थी, तो एक किताब है, किताब के ऊपर जो है सबसे पहले मैंने वो लिया था, मार्कर पेन लिया था। मार्कर पेन के ऊपर जो है किताब लिख दी मैंने अगली, जैसे चौदह सौ दस है ऑलरेडी, चौदह सौ ग्यारह, फिर अगली किताब को चौदह सौ बारह, चौदह सौ तेरह, चौदह सौ चौदह, चौदह सौ पंद्रह, इस तरीके से मैंने बीस किताब का सामान्य वर्गीकरण कर दिया। और जो अलमारी में वहाँ पर किताबें पड़ी हैं चौदह सौ, उसके पीछे जाकर मैंने रख दिया, ठीक है। फिर उसके बाद जो एक एक्सेशन रजिस्टर होता है, एक्सेशन रजिस्टर में चौदह सौ ऑलरेडी लिखी हुई थी। फिर उसके बाद जो है मैं चौदह सौ ग्यारह से जो चौदह सौ किताब नंबर चौदह सौ ग्यारह, उसका लेखक कौन है, उसके पब्लिकेशन का नाम क्या है और वो इसकी जो प्राइस क्या है, इतना सा लिख दिया और उसको रजिस्टर को बंद कर दिया। तो ठीक है ना, ये होता है सामान्य वर्गीकरण। मान लो कोई जैसे दो अक्टूबर को आया था, कोई कुछ बच्चे आए थे कि सर हमें गांधी जयंती के बारे में, गांधी जयंती के पर गांधी जी के बारे में कुछ बोलना है तो हमें किताब चाहिए, तो उसको गांधी जी की किताब चाहिए, तो वो रजिस्टर जैसे ही मैंने खोला एक्सेशन रजिस्टर और देखा कि भाई गांधी जी की किताब किस नंबर पे है, तो मुझे पता चला कि भाई एक हज़ार सत्तर पे गांधी जी की किताब है। तो गांधी जी की किताब एक सौ एक हज़ार सत्तर पे, तो अलमारी में पड़ी होगी, तो एक हज़ार सत्तर वाली किताब जो उस किताब के ऊपर जो है, जैसे ये किताब है तो ये किताब है मान लो, ठीक है ना, ये किताब है मान लो आपकी, इस किताब के ऊपर एक हज़ार सत्तर लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो एक हज़ार सत्तर लिखा हुआ तो मुझे पता चल गया कि गांधी जी किताब एक हज़ार सत्तर पे, तो अलमारी में देख लिया, अलमारी के अंदर लिखा हुआ सौ से दो सौ, दो सौ से तीन सौ, जैसा इस तरीके से व्यवस्थित किया हुआ है। तो जैसे मैं गया एक हज़ार सत्तर वाले ऊपर लिखा हुआ वो किताब दे दी और वो गांधी जी की थी। जैसे ही वापस आया उसी जगह पर उस किताब को वापस रखना, ये क्या कहलाता है भाई, सामान्य वर्गीकरण होता है। लेकिन अब अब कॉलेज और यूनिवर्सिटी के अंदर वहां पर होता है पुस्तकालय वर्गीकरण। क्या होता है? पुस्तकालय वर्गीकरण। अब पुस्तकालय वर्गीकरण क्या होता है? पुस्तकालय वर्गीकरण वहां यह होता है कि वहां पर हमेशा ध्यान रखना, लाइब्रेरी में किताबों को रखने का या किताबों को सही तरीके से व्यवस्थित व्यवस्थित करने का एकमात्र उपाय है कि उनको सब्जेक्ट के हिसाब से रखो। किसके हिसाब से भाई? सब्जेक्ट मतलब विषय से। तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में ध्यान रखना हमेशा, जैसे साइंस है तो साइंस की किताबें अलग होगी, फिजिक्स साइंस में भी जैसे उसमें फिजिक्स केमिस्ट्री उनको अलग से वर्गीकरण किया जाएगा, आर्ट्स के तो आर्ट्स की अलग हो जाएगी, स्टोरी है तो स्टोरी की अलग हो जाएगी। तो सब्जेक्ट के हिसाब से व्यवस्थित करना किताबों को, उसको हम क्या कहते हैं भाई, पुस्तकालय वर्गीकरण कहते हैं। सामान्य में तो कुछ नहीं, चाहे कोई भी सब्जेक्ट क्या है, हम लगातार उसके ऊपर नंबर लिखते जाएंगे और वहां पर जो व्यवस्थित कर देंगे। लेकिन लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर ध्यान रखना हमेशा उनको लाइब्रेरी में विषय के हिसाब से जो है व्यवस्थित किया जाता है। मान लो कोई आर्ट्स का स्टूडेंट आया कि सर मुझे हिस्ट्री की किताब चाहिए और हिस्ट्री में जो है उस लेखक की चाहिए, तो वहाँ पर हिस्ट्री का एक अलग ही कॉलम होता है कि हिस्ट्री का वहाँ पर ऊपर लिखा होगा इतिहास, तो जो भी अलमारी होगी अलमारी के ऊपर लिखा होगा इतिहास, और वो कहेगा सर इतिहास में मुझे जो है संजय चौधरी की जो है लेखक संजय चौधरी की किताब चाहिए, तो वो उनके पास कंप्यूटर के अंदर ही वो जो हिस्ट्री खोलेगा और संजय चौधरी टाइप करते ही उसको पता चल जाएगी कि 310 पर संजय चौधरी की किताब पड़ी है। वो सीधा बच्चा जाएगा और 310 पर जो किताब है वो लेकर आ जाएगा और उसको किताब मिल जाएगी।
ये क्या होता है? पुस्तकालय वर्गीकरण होता है। तो ये टॉपिक में आ गया तो मैंने आपको समझा दिया, क्योंकि मुझे पता है कि आप जब लाइब्रेरी, जो लाइब्रेरियन बनोगे तो आपको भी जो है अभी गवर्नमेंट हिंदी मीडियम स्कूलों में तो ये सामान्य वर्गीकरण नहीं करना है, लेकिन जैसे ही आप धीरे धीरे अब साल दो साल अपडेट होने वाली लाइब्रेरी, तो उसके बाद आपको जो है जो है पुस्तकालय वर्गीकरण आपको सीखना होगा। ठीक है भाई, आगे देखिए इधर पुस्तकालय वर्गीकरण की महत्वपूर्ण परिभाषा, एक सवाल इन परिभाषा में से सौ परसेंट आ जाएगा। ठीक है, सबसे पहले डब्ल्यू सी बर्विक सेयर्स, जिसको हम शॉर्टकट में क्या कहते हैं, डब्ल्यू सी बी सेयर्स। ठीक है ना, सबसे पहले इसकी परिभाषा, इनको जानते हो डब्ल्यू सी बी सेयर्स कौन है? ये ध्यान रखना है, डब्ल्यू सी बी सेयर्स जो है रंगानाथन के गुरु हैं। हमारे भारत के पुस्तकालय जो है पुस्तकालय विज्ञान के जो जनक है रंगानाथन साहब, ये रंगानाथन साहब के लाइब्रेरी साइंस के गुरु हैं। ये कहाँ के रहने वाले हैं भाई? लंदन। ठीक है ना भाई, जब हमारे जो है रंगानाथन साहब जब 1924 में लंदन गए थे तो लंदन में उनके गुरु कौन थे? डब्ल्यू सी बी सेयर्स से भी ध्यान रखना। तो सवाल आ सकता है कई बार कि भाई जो है रंगानाथन के गुरु का नाम क्या है? डब्ल्यू सी बी सेयर्स, जो कहाँ के रहने वाले हैं? लंदन के रहने वाले हैं। तो उन्होंने पुस्तकालय वर्गीकरण के बारे में क्या परिभाषा दी? डब्ल्यू सी बी सेयर के अनुसार पुस्तकालय वर्गीकरण का अर्थ है, यहाँ से अंडरलाइन कर लेना, फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना अथवा उनका इस प्रकार से चित्रण करना कि वह उनके लिए अत्यधिक सहायक सिद्ध हो जो उनका अध्ययन करते हैं। ठीक है ना, फल का मतलब फलकों, फलकों का मतलब होता है सेल्फ। क्या होता है भाई? सेल्फ। जो सेल्फ होती है ना वहां पर लाइब्रेरी के अंदर जहां पर किताबें पड़ी रहती है, तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने यह कहा था कि भाई सेल्फ के ऊपर या फलकों के ऊपर पुस्तकालय पुस्तकों की इस तरीके से व्यवस्था करना ताकि जो है जो भी वहां पर यूजर आता है लाइब्रेरी में पढ़ने के लिए जो है उनको आसानी से अध्ययन कर सकता है। तो आपको इस परिभाषा का याद करने का तरीका है ये पर ध्यान रखना। सबसे पहले फलकों वर्ड याद रखना कि फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्थित करना तथा उनका इस प्रकार से चित्रण करना कि वह उनके लिए अत्यधिक सहायक सिद्ध हो जो उनका अध्ययन कर सके। मतलब किताबें जो हैं फलकों पर अर्थात सेल्फ पर इस तरीके से रखी जानी चाहिए ताकि कोई भी यूजर आ जाए वो किताब उसके सामने पड़ी होनी चाहिए। जैसे मान लो कि वो यूजर आया कि मुझे पॉलिटिकल साइंस की किताब चाहिए, तो पॉलिटिकल साइंस की अलग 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 से सेल्फ बनी होगी, उस सेल्फ के अंदर सारी पॉलिटिकल साइंस की किताबें पड़ी होनी चाहिए। जैसा भी आया पॉलिटिकल साइंस की जो उसको चाहिए वो किताब ली, उसके बाद जो उसको जो है आसानी से वो पढ़ सके। तो इसको परिभाषा को याद करने का तरीका बताता हूँ। जब भी वहाँ पर शुरू में परिभाषा में फलकों पर आ जाए, ठीक है ना, तो फलकों पर आते ही ध्यान रखना फलकों वाली परिभाषा किसने दी थी? डब्ल्यू सी बी सेयर्स। जैसे ही फलकों वाले आ जाए कि फलकों पर, फलकों का मतलब होता है सेल्फ, कि फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना, जैसे जैसे वो उनके अध्ययन करते हैं तो फलकों पर आते ही समझ लेना ये परिभाषा किसने दी थी? डब्ल्यू सी बी सेयर्स। मतलब रंगानाथन, इसको याद करने का तरीका बताता हूँ। देखो भाई, डब्ल्यू सी बी सेयर क्या है? रंगानाथन के गुरु है। तो जब वो रंगानाथन गुरु है, ये लंदन में रहते हैं। जब 1924 में रंगानाथन साहब जो है कहाँ गए थे? लंदन गए थे, ठीक है। लंदन में किससे मिले थे? अपने गुरु डब्ल्यू सी बी सेयर्स। जैसे ही रंगानाथन उनके घर पे गए थे, ठीक है ना, वहां पर तो चाय की जगह जो है उनके गुरु ने क्या दिया था, ठीक है ना, उनके गुरु ने रंगानाथन को क्या दिया था? फल दिए थे। क्या दिए थे भाई? फल। तो फल दिए थे, तो फल का मतलब क्या हो गया यहाँ पर? फल को, ठीक है। और रंगानाथन ने उस फल को खा लिया था, ठीक है ना भाई। तो फल, फल किसने दिए थे? डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने। तो ध्यान रखना, जब भी कोई परिभाषा फलकों पर पुस्तकों की व्यवस्था करना या उनका इस प्रकार से चित्रण करना, तो जैसे ही फलकों वाली वर्ड आते ही तो समझ लेना ये आपका क्या होगा, ये डब्ल्यू सी बी सेयर्स। तो जब भी मैं ये सवाल कभी आपको अगले वीडियो में ऑप्शन में ऑब्जेक्टिव में कराऊं तो आपको ध्यान रखना, फलकों पर मतलब फल किसने दिए थे? रंगानाथन के गुरु ने। गुरु का नाम क्या है? डब्ल्यू सी बी सेयर्स। और फल को खा लिया था किसने? रंगानाथन ने खा लिया था, लेकिन दिए किसने? गुरु ने। तो गुरु का मतलब हो गया डब्ल्यू सी बी सेयर। तो फलकों पर, ये फलकों पर आते ही परिभाषा शुरू होते ही समझ लेना ये परिभाषा किसने दी थी, ठीक है ना, ये डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने दी थी। समझ आ गया भाई? तो पहली परिभाषा है डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने कहा था कि फलकों पर पुस्तकों को व्यवस्थित करना। दूसरी परिभाषा वेरी इंपॉर्टेंट है और ये परीक्षा में कई बार पूछी गई है, 100% आ सकती है आपके परीक्षा में। मार्गरेट मान, मार्गरेट मान जो है ये महिला का नाम है, ध्यान रखना, ठीक है ना। मार्गरेट मान जो है ये महिला का नाम है। मार्गरेट मान के अनुसार वस्तुओं को उनकी समानता व असमानता के आधार पर व्यवस्थित करना क्या कहलाता है? वर्गीकरण। वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसको याद कर लेना, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना, मार्गरेट मान क्या है भाई? एक महिला का नाम है। इन्होंने क्या कहा? वस्तुओं को समानता और असमानता के आधार पर व्यवस्थित करना। तो जब भी परिभाषा में आ जाए भाई समानता और असमानता के आधार पर व्यवस्थित करना, ये परिभाषा किसने दी थी? मार्गरेट मान ने दी थी। मार्गरेट मान कौन है? महिला, ठीक है, औरत है। कि आजकल वर्तमान में आदमी और औरत को बिल्कुल समान माना जाता है, असमान नहीं माना जाता है। तो कहने का मतलब होता है जब भी बात समानता और असमानता के आधार पर बात होती है, तो समानता और असमानता के आधार पर होती है, तो समझ लेने क्या हो जाएगा, ये परिभाषा मार्गरेट मान ने दी थी। याद हो जाएगी भाई आपको, ठीक है ना। आगे ऐसा रंगानाथन ने पुस्तकालय वर्गीकरण की विस्तृत एवं व्यापक परिभाषा प्रस्तुत की है। तदनुसार किसी पुस्तक को, वेरी इंपॉर्टेंट, किसी पुस्तक के विशेष विषय के नाम को क्रम सूचक अंकों अंकों को अधिमान्य कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना। तो जब भी परिभाषा में आपको दिख जाए कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, तो कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, ये परिभाषा किसने दी थी? रंगानाथन ने दी थी। किसने दी थी? रंगानाथन ने। जब भी कोई परिभाषा आ जाएगा, आपको लगता है कि विशेष विषय के नाम पर क्रम सूचक अंकों की अधिमान्य कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, ठीक है ना, कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, समझ लेना वो परिभाषा हमेशा किसने दी थी? रंगानाथन ने दी थी। तथा एक ही विशिष्ट विषय से संबंधित अनेक पुस्तकों के एक अन्य क्रम सूचक अंकों को समुच्चय द्वारा जो पुस्तक पुस्तक विषय वस्तु के अलावा उसके अन्य विशेषताओं का निरूपण करता है और विशिष्टता प्रदान करता है, पुस्तकालय वर्गीकरण कहलाता है। ये तो पूरा हो गया परिभाषा, लेकिन ये परिभाषा आपके यहाँ तक है, ध्यान रखना। जब भी आ जाए आपको कि कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, जिस परिभाषा में कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, कृत्रिम भाषा में दर्शाना, कृत्रिम भाषा में लिखना, तो समझ लेना वो परिभाषा कौन किसने दी थी? रंगनाथन साहब ने दी थी। समझ आ गया भाई? कोई अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं, याद हो जाएगा, अभी इसका रिवीजन भी करा देंगे आपको। सीए कट्टर साहब कौन है भाई? सीए कट्टर साहब, ठीक है ना। तो कट्टर साहब ने क्या कहा कि सभी समान विषय पर लिखी गई पुस्तकों को एक साथ इकट्ठा करना। क्या करना है भाई? एक साथ इकट्ठा करना, कटरना। सुने, सीए कट्टर, कट्टर साहब ने क्या कहा कि समान विषय पर ली गई पुस्तकों को एक साथ इकट्ठा करना। जब एक साथ इकट्ठा करने की बात, इकट्ठा, टा, टा से क्या हो गया? कट्टर, ध्यान रखना। एक साथ इकट्ठा करना, टा से क्या हो गया? सीए कट्टर, ठीक है ना भाई। तो सीए कट्टर में कौन सी परिभाषा आएगी कि जब पुस्तकों को एक साथ इकट्ठा, टा से कट्टर, एक साथ इकट्ठा करना, तो समझ लेना किसने परिभाषा दी थी? सीए कट्टर साहब ने दी थी, ठीक है ना भाई। आगे ध्यान दीजिए आप जी, देखिए आगे अगली परिभाषा हम लेते हैं अपन प्रोफेसर जे एस मिल के अनुसार। उन्होंने क्या कहा था कि पुस्तक वर्गीकरण साहित्य में ज्ञान की खोज के लिए समय बचाने की यांत्रिक क्रिया है। तो भाई समय बचाने की बात कौन करेगा? प्रोफेसर साहब करेंगे। और प्रोफेसर कौन है भाई? जे एस मिल के द्वारा। किसके द्वारा भाई? जे एस मिल के द्वारा। प्रोफेसर साहब हमेशा समय बचाने की बात करेंगे। तो जिस परिभाषा में समय बचाने की बात होगी ना, तो उसको ध्यान रखना ये परिभाषा किसने दी थी भाई? प्रोफेसर जे एस मिल ने दी थी। तो हमने अभी तक पांच लोगों की परिभाषा पढ़ी थी। पहले पढ़ी थी रंगानाथन के गुरु जिसका नाम है डब्ल्यू सी बी सेयर्स। तो रंगानाथन जब घर पे गए थे डब्ल्यू अपने गुरु के, तो उन्होंने क्या कहा था, फल को खा लो। तो मतलब जब भी आ जाए भाई फलकों के आधार पर पुस्तकों को व्यवस्थित करना, तो फलकों के आधार पर आते ही हमेशा क्या आएगा, डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने ये परिभाषा दी थी। उसके बाद हमने पढ़ी थी मार्गरेट मान, जो एक महिला है। तो महिला की बात आती है तो आजकल महिला और पुरुष सब बिल्कुल क्या है भाई, समान है। तो किसी पुस्तक को समान और असमानता के आधार पर जब भी परिभाषा में समानता और असमानता की बात होती है तो समझ लेना वो परिभाषा किसने दी थी, मार्गरेट मान ने दी थी। फिर उसके बाद रंगानाथन की परिभाषा आती है तो रंगानाथन में एक ही चीज़ ध्यान रखना कि किसी अंकों को कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, कृत्रिम भाषा में दर्शाना। जब भी कृत्रिम भाषा की बात आती है तो हमेशा क्या आएगा, रंगानाथन का आएगा। फिर हमने पढ़ा था सी ए कट्टर, कट्टर से क ट टर, तो कट्टर से क्या मतलब होता है इकट्ठा करना, कि समान विषय की वस्तुओं को एक साथ इकट्ठा करना। तो इकट्ठा, टा से कट्टर, इकट्ठा करने की बात आ जाए तो समझ लेना वहां पर हमेशा किसने परिभाषा दी थी, सी ए कट्टर ने दी थी। फिर लास्ट में ध्यान रखना है प्रोफेसर जे एस मिल, इनके अनुसार क्या होगा, जब प्रोफेसर साहब हमेशा किसकी बात करते हैं भाई, समय बचाने की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, समय बचाने की बात करते हैं कि पुस्तक पुस्तक वर्गीकरण साहित्य में ज्ञान की खोज के लिए समय बचाने बचाने की यांत्रिक क्रिया है। तो ये प्रोफेसर साहब ने ये बात कही थी। तो पांचों परिभाषा याद हो गई आपको, मुझे लगता है कि आराम से याद होगी, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आगे हम एक ऐसे, अब दो ऐसे टॉपिक हैं जो मैं आपको बताना जा रहा हूँ। ये परीक्षा में कई बार मेरे पास जो है करीबन 60 प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन आंसर है, करीबन 60 पुराने पेपर है। उन पेपर पुराने मैंने जब पढ़ रहा था पुराने पेपर, उन पुराने पेपर में ये दो सवाल जो है ये हमेशा पूछे जाते हैं परीक्षा के अंदर, और यहाँ पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन भी हो जाता है। तो इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने इस टॉपिक के अंदर ये दोनों सवाल डाल दिए ताकि आपको मैं आसानी से बता सकूं। क्या था कि पहला टॉपिक, पहला जो जो है सवाल है कि वर्गाकार किससे कहते हैं। वर्गाकार को मतलब अंग्रेजी में कहते हैं क्लासीफायर। क्या कहते हैं, क्लासीफायर। और दूसरा है वर्गाचार्य, जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशनिस्ट। क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशनिस्ट। मतलब वर्गाकार क्या होता है और वर्गाचार्य क्या होता है, और क्लासीफायर क्या होता है और क्लासिफिकेशनिस्ट क्या होता है, दोनों में क्या अंतर, ये सवाल कई एग्जामों में आ चुके हैं। देखो वर्गाकार क्या होता है कि पुस्तकालय में किसी पुस्तक को किसी पुस्तक को कृत्रिम संख्या प्रदान करना अर्थात पुस्तकालय में वर्गीकरण करना, उसे वर्गाकार कहते हैं। ठीक है ना। पुस्तकालय में अर्थात लाइब्रेरी में जब आप किसी पुस्तक को कृत्रिम संख्या प्रदान करते हो, मैंने अभी बताया ना, जैसे कोई किताब आ गई आपके पास, आपके पास ऑलरेडी चौदह सौ किताब है, अब अगली किताब आ गई आपके पास और, तो उसका आप क्या करोगे, उसके ऊपर गोला करके सीधा लिखोगे चौदह सौ एक। तो चौदह सौ एक का मतलब होता है यहाँ पर आपने उस पुस्तक को क्या दे दी, कृत्रिम संख्या दे दी। क्या दे दी भाई, कृत्रिम संख्या। तो ध्यान रखना, जो लाइब्रेरी में किसी पुस्तक को हम कृत्रिम संख्या देते हैं या फिर पुस्तकालय में ही हम वर्गीकरण करते हैं, किताब आई उसको वहां रख दी, ठीक है ना भाई, किताब आई, जैसे कोई किताब आई साइंस की है तो साइंस के अलमारी में रख दिया, हिस्ट्री की किताब है तो हिस्ट्री के अलमारी में रख दी। तो पुस्तकालय में अगर हम वर्गीकरण करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, वर्गाकार कहते हैं। समझ आ गया यहाँ पर। अब दूसरा है वर्गाचार्य। वर्गाचार्य क्या होता है कि जिसके द्वारा किसी वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया जाता है। किसके द्वारा, किसी के द्वारा वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया जाता है। वर्गीकरण जैसे डीडीसी, तो डीडीसी की खोज किसने की थी, मेलविन डीवे साहब ने की थी। किसने की थी, मेलविन डीवे। तो मेलविन डीवे क्या है, वो वर्गाचार्य है। जैसे CC colon classification, colon classification खोज किसने की, रंगानाथन। तो रंगानाथन क्या है, वर्गाचार्य है। जैसे आगे बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन खोज किसने की थी, एच ई ब्लिस ने। तो एच ई ब्लिस कौन है, वर्गाचार्य हो गया। जैसे UDC universal decimal classification, UDC की खोज किसने की थी, हेनरी लो फाउंटेन और पॉल ऑटलेट। तो हेनरी लो फाउंटेन और पॉल ऑटलेट क्या है, वर्गाचार्य। जैसे एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन, तो एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन खोज किसने की, सी ए कट्टर साहब। तो सी ए कट्टर साहब क्या हो गया, वर्गाचार्य है। जैसे लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन, तो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन स्थापना किसने की थी, C M Jensen and Mart, Charles Martel. C M Jensen और चार्ल्स मार्टेल ने लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस की स्थापना की, तो वो क्या हो गया, वर्गाचार्य हो गया। सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन की स्थापना किसने की, तो सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन जेडी ब्राउन साहब। तो जेडी ब्राउन साहब क्या हो गया, वर्गाचार्य हो गया। समझ आएगा नहीं भाई? तो जिस जिन्होंने भी क्लासिफिकेशन स्पीड का निर्माण करते हैं उसको हम क्या कहते हैं भाई, वर्गाचार्य कहते हैं। तो Ranganathan, Melvil Dewey, H E Bliss, J D Brown साहब, ये सब क्या है भाई, वर्गाचार्य है। तो सवाल आ सकता है वहां पर कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन, कौन सा व्यक्ति, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन वर्गाचार्य नहीं है। Option A Ranganathan, option B Melvil Dewey, option C J D Brown और option D W C B Sayers. तो ऑप्शन डी सही होगा, क्योंकि रंगानाथन ने सीसी बनाया, मेलविन डिवी ने डीडीसी बनाया और जेडी ब्राउन ने सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन बनाया, लेकिन रंगनाथन के गुरु ने डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने कोई इस पर वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया। तो निम्नलिखित में से कौन सा वर्गाचार्य नहीं है? तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स होगा। समझ आ गया भाई? इस तरीके से ये सवाल आते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। तो वर्गाकार और वर्गाचार्य में क्या अंतर है, ठीक है। सिद्धांत, ठीक है। अब आगे देखिए, सिद्धांत विचारों का संगठित स्वरूप है। क्या है भाई? सिद्धांत को आजकल हम जो है आइडियाज का संगठित स्वरूप मानते हैं, जो किसी विषय में नवीन तकनीकों और विकास को आधार प्रदान करते हैं। अर्थात नवीन खोज और प्रत्येक पद्धति किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित रहती है। ठीक है ना भाई। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन क्या कह रहा है कि हमेशा ध्यान रखना, किसी भी विषय में नवीन तकनीक, कोई भी सब्जेक्ट होता है, जो पुराने सब्जेक्ट होता है वो हमेशा अपडेट रहते हैं, जैसे जैसे उसके अंदर अपडेट चलता रहता है। और आजकल पता है नए सब्जेक्ट तो हमेशा उत्पन्न होते रहते हैं। ठीक है, वो क्या कह रहे हैं कि जो है अर्थात नवीन खोज एवं प्रत्येक पद्धति किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित होते हैं। आपने शायद जो है पहली यूनिट का जो टॉपिक है, बता रहा हूँ मैं, पहली यूनिट का जो टॉपिक है जिसका नाम है, आपको बता रहा हूँ मैं आपको, मैपिंग। क्या है भाई? मैपिंग। ठीक है ना, mapping of universe of knowledge. ठीक है ना, पहली यूनिट का सबसे लास्ट टॉपिक है mapping of universe knowledge in different kind of classification. अलग अलग पद्धतियों में ज्ञान जगत में चित्रण कैसे किया जाता है, तो वहां पर मैंने सात जो है वर्गीकरण पद्धति पढ़ाई थी। तो कोई हमेशा ध्यान रखना, कोई भी वर्गीकरण पद्धति हो किसी न किसी सिद्धांत पर हमेशा आधारित रहती है। जैसे हम बात करते हैं, ठीक है ना, सी ए कट्टर की एक, एक वर्गीकरण पद्धति है एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन। तो एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन जो है वो हमेशा ध्यान रखना विकास क्रम पर आधारित रहती है। किस पर भाई? विकास क्रम पर आधारित रहती है। ठीक है, उसके बाद जेडी ब्राउन की जो है वर्गीकरण पद्धति कौन सी है? सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, विषय विषय वर्गीकरण। विषय वर्गीकरण हमेशा ध्यान रखना वैज्ञानिक आरोहण, साइंटिफिक ऑर्डर जिसे कहते हैं, साइंटिफिक प्रोग्रेशन भी कहते हैं, वैज्ञानिक आरोहण पर आधारित रहती है। तो आपको और भी इसके बारे में पता लगाना कि सर कौन सी वर्गीकरण पद्धति किस सिद्धांत पर आधारित है, तो आपको जो है यूट्यूब जो यूनिट वन का जो सबसे लास्ट वाला टॉपिक है मैपिंग वाला, वो आप उस पूरे पूरे वीडियो को देख लीजिए, दो घंटे का वीडियो है वो, उसके अंदर आपको सब पता चल जाएगा कौन सी वर्गीकरण पद्धति किस सिद्धांत पर आधारित होती है। ठीक है, आइए हम शुरू करते हैं अगला टॉपिक। इसी प्रकार पुस्तकालय वर्गीकरण के क्षेत्र में भी सिद्धांतों का विकास हुआ, जो मुख्य रूप से दो चरणों में हुआ था। कितने चरणों में हुआ था भाई? दो चरणों में हुआ था। हम टॉपिक यही पढ़ रहे हैं, पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। तो सामान्य सिद्धांत का विकास भी दो चरणों में हुआ था। सामान्य सिद्धांत को दो भागों में बांटा गया है। इसके प्रथम चरण में विवरणात्मक सिद्धांत, वेरी इंपॉर्टेंट लगे भाई, इसको अंडरलाइन कर लेना।
पहले चरण में ध्यान रखना किसका हुआ था? डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का विकास हुआ था। डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को बोलते हैं विवरणात्मक सिद्धांत, जो सामान्य सिद्धांत भी कहते हैं। डिस्क्रिप्टिव को क्या कहते हैं भाई? सामान्य सिद्धांत भी कहते हैं। और द्वितीय चरण रंगानाथन द्वारा विकसित गतिमान सिद्धांत, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, सवाल पचास बार पूछा गया है कि गतिमान सिद्धांत किसने दिया था, तो गतिमान सिद्धांत रंगानाथन ने दिया था। और ध्यान रखना गतिमान सवाल, गतिमान सिद्धांत रंगानाथन ने दिया था, लेकिन रंगानाथन ने कौन सी किताब में दिया था? तो रंगानाथन ने ध्यान रखना प्रोलोगोमिना, प्रोलोगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, ठीक है ना, ध्यान दीजिए इधर, प्रोलोगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, ये रंगानाथन की किताब है। ये किताब जो है इसका फर्स्ट जो है भाग, फर्स्ट जो एडिशन आया था उन्नीस सौ सैंतीस में, उसके 20 साल बाद दूसरा एडिशन आया था उन्नीस सौ सत्तावन में, और उसके 10 साल बाद जो है उसका एडिशन आया था उन्नीस सौ सड़सठ में। ये हो गया फर्स्ट एडिशन, ये दूसरा एडिशन और ये तीसरा एडिशन। इस किताब में सवाल आएगा भाई रंगानाथन ने गतिमान सिद्धांत अपनी कौन सी किताब में दिया था? तो रंगानाथन ने गतिमान सिद्धांत प्रोग्लोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में दिया था। ये सिद्धांत पुस्तकालय वर्गीकरण को वैज्ञानिक आधार प्रदान करते हैं। ये सारे दोनों सिद्धांत जो हैं ये वैज्ञानिक आधार प्रदान करते हैं। तो हम पढ़ रहे थे कि पुस्तकालय वर्गीकरण के जो सामान्य सिद्धांत हैं उनको दो भागों में बांटा गया। पहले चरण में हुआ था डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, विवरणात्मक सिद्धांत, और दूसरे चरण में रंगानाथन ने क्या था, गतिमान सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो आर एस पार्क ही वेरी इंपॉर्टेंट लगा दीजिए भाई आप। आर एस पार्क के द्वारा वर्गीकरण के सिद्धांतों को दो भागों में विभाजित किया गया था। कितने भागों में विभाजित किया गया था? दो भागों में विभाजित किया था। पहला भाग कौन सा है भाई? डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, जिसे हम हिंदी में कहते हैं वर्णात्मक या फिर इसको कह सकते हैं विवरणात्मक, ठीक है ना। पहली थ्योरी पढ़ रहे हैं हम भाई विवरणात्मक, दूसरी थ्योरी कौन सी है इसके बाद पढ़ेंगे डायनेमिक, ठीक है। अब विवरण, ये डिस्क्रिप्टिव थ्योरी पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं तो करीबन डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को समर्थन करने वाले करीबन पांच लोग थे। पांच लोगों ने जो है डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को समर्थन किया था। वो पांच कौन से लोग हैं उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। अब इसी के अंदर करीबन तीन से चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं जो हम डिस्क्रिप्टिव थ्योरी में पांच अलग अलग लोगों के बारे में पढ़ेंगे जो लाइब्रेरी साइंस से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना भाई। तो आप निश्चिंत रहिए, आप टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको। जैसे ये टॉपिक होगा, इस टॉपिक से साठ सत्तर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने बनाए हैं, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी चैनल पर हम डाल देंगे। जो भी आप इस मेरे वीडियो को देख रहे हैं, एक ध्यान रखना, मेरा खुद का पर्सनल चैनल है O S I for library science. क्या नाम है उसका? O S I online school India for library science. ये यूट्यूब चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको फ्री में जो है कंटेंट उपलब्ध कराया जाएगा।
इस सिद्धांत को समर्थन करने वाले व्यक्ति निम्नलिखित है। कौन सा सिद्धांत भाई? डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को किन लोगों ने, पांच लोगों ने इसको समर्थन किया था। पहला जो व्यक्ति है जिसके बारे में हम बात करते हैं ई सी रिचर्डसन, ठीक है। ई सी रिचर्डसन को पुस्तकालय वर्गीकरण के सिद्धांतों को व्यवस्थित करना तथा उनके विकास का श्रेय किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर अगर बात करें अपन, सवाल ऐसा बनेगा कि सबसे पहले किसने पुस्तकालय वर्गीकरण के सिद्धांतों को श्रेय, सिद्धांतों का निर्माण किया था। सवाल क्या आएगा कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने सबसे पहले पुस्तकालय वर्गीकरण सिद्धांतों का निर्माण किया था। तो सबसे पहले वर्गीकरण सिद्धांतों का निर्माण करने वाले कौन है? इस रिचर्डसन को श्रेय दिया जाता है। और उनकी एक किताब वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी गई परीक्षा के अंदर, और इसी रिचर्डसन की किताब है क्लासिफिकेशन थ्योरी एंड प्रैक्टिस, जो 1901 में प्रकाशित हुई थी। क्लास सवाल आएगा कि क्लासिफिकेशन थ्योरी एंड प्रैक्टिस ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये किताब ध्यान रखना इसी रिचर्डसन के द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक में पुस्तकालय वर्गीकरण सिद्धांतों का वर्णन किया था। सवाल यूं भी आ सकता है कि E C Richardson, sorry, E C Richardson ने अपनी कौन सी किताब में पुस्तकालय वर्गीकरण के सिद्धांतों का वर्णन किया था? कौन सी किताब में? क्लासिफिकेशन थ्योरी एंड प्रैक्टिस। यूं भी सवाल आ सकता है कि क्लासिफिकेशन थ्योरी एंड प्रैक्टिस किताब किसके द्वारा लिखी गई? ई सी रिचर्डसन के द्वारा लिखी गई। यूं भी आ सकता है क्लासिफिकेशन थ्योरी एंड प्रैक्टिस ये किताब कब लिखी गई? ये 1901 में लिखी गई है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाइयों, ठीक है। अगला दूसरा व्यक्ति कौन है? दूसरा व्यक्ति है डब्ल्यू सी बी सेयर्स। अभी हमने पढ़ा था ये रंगानाथन के कौन है भाई? गुरु है, जो इंग्लैंड में रहते हैं, लंदन में, ठीक है। तो डब्ल्यू सी बी सेयर ने क्या कहा कि विशेषताओं के आधार पर विभिन्न वर्गों में वस्तुओं को बांटना तथा उन्हें क्रम में व्यवस्थित करना क्या होता है? वर्गीकरण होता है, ठीक है भाई। डब्ल्यू सी बी सेयर ने सबसे पहले परिभाषा दी थी कि फलकों के आधार पर पुस्तकें व्यवस्थित करना, और यहाँ पर क्या कहा था कि विशेषताओं के आधार पर विभिन्न वर्गों में वस्तुओं में बांटना, उन्हें क्रम में व्यवस्थित करना क्या होता है? वर्गीकरण होता है। फलकों के आधार पर व्यवस्थित करना या फिर विशेषता के आधार पर विभिन्न वर्गों में बांटना, ये दोनों परिभाषा किसकी है भाई? डब्ल्यू सी बी सेयर्स है। डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने सर्वप्रथम उपसूत्र शब्द का प्रयोग हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आपके परीक्षा में 100% सवाल आएगा। ये कई एग्जाम के अंदर मैंने देखे हैं, ये सवाल आएगा कि सबसे पहले उपसूत्र शब्द का निर्माण किसने किया था, सबसे पहले कैनन शब्द को किसने खोजा। तो ध्यान रखना, सबसे पहले कैनन शब्द को किसने खोजा था? डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने खोजा, सॉरी डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने खोजा था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
डब्ल्यू सी बी सेयर्स की किताबें आप याद कर लीजिए। पहली किताब है ध्यान रखना कैनन ऑफ क्लासिफिकेशन जो 1915 में आई थी। दूसरा है ग्रामर ऑफ क्लासिफिकेशन, ये भी 1915 में आई थी। तीसरा है इंट्रोडक्शन टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन 1918 में आई थी। और चौथा है मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन जो 1926 में आई थी। इन चार किताबों में से एक किताब जरूर का सवाल परीक्षा में पूछा जा सकता है। पूछ ले भाई इंट्रोडक्शन टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? Option A J D Brown, option B Ranganathan, option C E C Richardson और option D W C B Sayers. अगर आपको पता होना चाहिए कि भाई इंट्रोडक्शन टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन ये किताब किसके द्वारा लिखी गई, डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा लिखी गई है, ठीक है ना। अब ऐसी किताबों का सवाल याद करने के लिए आपको जो है प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो मैं आपको बता दूं, आपको जो है ये मैंने बहुत सारे करीबन इस यूनिट में साठ सत्तर सवाल बनाए हैं मैंने, वो आपको अगले वीडियो में दे देंगे और इसके पीडीएफ भी आपको जल्द उपलब्ध करा दी जाएगी, ठीक है ना। तो बार बार आप ऑब्जेक्टिव सवाल दोगे ना तो ये किताबें के नाम आसानी से याद हो जाएगा। और अगर यूं देखें तो याद आ जाएगा, देखो इधर भी लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, इधर भी लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, यहाँ भी क्लासिफिकेशन, यहाँ भी क्लासिफिकेशन। आगे कैनन आ जाए या ग्रामर आ जाए या इंट्रोडक्शन आ जाए या एनुअल आ जाए, मैनुअल आ जाए, तो चार अक्षर दे, canon classification, grammar of classification, introduction to classification और मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। तो ये शब्द आ जाए, इन शब्दों को याद करो शुरू शुरू में, किताबों का नाम में हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और, डब्ल्यू बी सेयर्स को ग्रामेरियन ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन भी कहा जाता है। ग्रामेरियन ऑफ, ग्रामेरियन का मतलब होता है व्याकरणाचार्य, जो ग्रामर को लिखता है ना उसको बोलते हैं ग्रामेरियन। तो ध्यान रखना डब्ल्यू सी बी सेयर्स को पुस्तकालय वर्गीकरण का ग्रामेरियन कहा जाता है, वर्गीकरण सॉरी व्याकरणाचार्य भी इसको कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। सवाल आएगा वहां पर, who is called the grammarian of library classification, के पुस्तकालय वर्गीकरण के ग्रामेरियन किसे कहा जाता है, पुस्तकालय वर्गीकरण के व्याकरणाचार्य किसे कहा जाता है, तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स को कहा जाता है। समझ आ गया भाई। ई डब्ल्यू हलमे तीसरा व्यक्ति कौन है भाई? E W Hulme, very important है। ई डब्ल्यू हलमे ने साहित्यिक प्रमाण का सिद्धांत, वेरी इंपॉर्टेंट है, प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी वारंट, ये सवाल आया था आपके 2016 वाले भर्ती में। ये जब 2016 में 550 पर लाइब्रेरियन की वैकेंसी आई थी तब ये सवाल आया था 2016 में। उसमें मैं एक सवाल से रह गया था, मेरा अनफॉर्चुनेटली सेलेक्ट नहीं हुआ था मैं।
ठीक है ना। अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था, तो उस समय उस पेपर में आप देख लेना, 2016 वाले पेपर में सवाल देख लेना। सवाल आया था प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी वारंट, साहित्यिक प्रमाण या साहित्यिक मांग भी कहीं दिया हुआ होता है, साहित्यिक मांग का सिद्धांत या फिर प्रिंसिपल ऑफ लाइब्रेरी वारंट सिद्धांत किसने दिया था? ई डब्ल्यू हलमे ने दिया था, ठीक है ना भाई। तो ये पुराने पेपर है मेरे पास, वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी जल्द मैं आपको इसी यूट्यूब चैनल पर जो है डेली मैं आपको कराने वाला हूँ, टेंशन टेंशन मत लीजिए। उसमें से जो भी हमारे सिलेबस के अंदर है उन सारे टॉप क्वेश्चंस को मैं निकाल रहा हूँ, ठीक है ना। ई डब्ल्यू हलमे जो पेटेंट ऑफिस लाइब्रेरी, ध्यान रखना, पेटेंट ऑफिस लाइब्रेरी लंदन के लाइब्रेरियन थे। कहाँ के थे भाई? लंदन में। ये लंदन में एक जो लाइब्रेरी है जिसका नाम है पेटेंट ऑफिस लाइब्रेरी, वहाँ के वो क्या है भाई? लाइब्रेरियन थे, ठीक है। फिर आगे देखिए, sorry, some principles given by E W Hulme. E W Hulme के द्वारा कुछ सिद्धांत दिए गए, कौन कौन से सिद्धांत हैं ये सिद्धांत तो मैंने बता दिया है, वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी वारंट, साहित्यिक प्रमाण का सिद्धांत जिसे आप कहते हैं, ध्यान रखना। सवाल आ सकता है प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी वारंट किसने दिया था? ई डब्ल्यू हलमे ने दिया था। और दूसरा है प्रिंसिपल ऑफ कलेक्शन, संग्रह का सिद्धांत भी किसने दिया? ई डब्ल्यू हलमे ने। Principle of relativity of class, वर्ग की सापेक्षता का सिद्धांत भी किसने दिया था? ई डब्ल्यू हलमे ने। और प्रिंसिपल ऑफ कोऑर्डिनेट, समन्वय का सिद्धांत भी किसने दिया था? ई डब्ल्यू हलमे। इन चारों में से सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी ये जरूर आप याद कर लेना अच्छी तरीके से, क्योंकि सवाल बनेगा कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत ई डब्ल्यू हलमे द्वारा नहीं दिया गया, तो तीन ये दे देंगे, चौथा कोई दूसरा दे दिया तो, इसलिए आपको एक और इसको जरूर पढ़ना आपको। देखिए दोस्तों, जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इनको आप नोट्स बनाकर लिख लीजिए। अगर आप एक बार नोट्स बनाकर लिख लोगे तो आपको ध्यान रखना उसके बाद 50% तो ऐसे ही याद हो जाएगा। फिर आप रिवीजन करोगे, फिर उसके बाद आप टेस्ट सीरीज दोगे तो आपको ये सारी चीज़ें आसानी से हो जाएगी। तो जो भी मेरा जो यूट्यूब चैनल है O S I for library science, उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको और सारी चीज़ें उसके अंदर मिल जाएगी, ठीक है। ये हमारा जो है ऑनलाइन स्कूल इंडिया का ऐप है, ध्यान रखिए। हमारा जो ऐप है, ये ऐप की फ़ोटो ऐसी आती है, आप प्ले स्टोर में जाकर आप ऑनलाइन स्कूल इंडिया जो ऐप है इसको आप डाउनलोड कर लीजिए ताकि इसके अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी जो आप चाहते हो। आगे तो चौथा आदमी, तीन आदमी पढ़ लिया हमने, चौथा आदमी कौन है भाई? ये जे डी ब्राउन साहब है, ध्यान रखना। पहला हमने पढ़ा था सबसे पहले ठीक है, डब्ल्यू सी बी सेयर्स के बारे में, ठीक है ना भाई। उसके बाद फिर हमने पढ़ा था ये जो है किसके बारे में पढ़ा था, पहला तो हो गया डब्ल्यू सी बी सेयर्स हो गया, फिर हमने रिचार्डसन के बारे में पढ़ा था, ठीक है। अब हम अगला चौथे तीन व्यक्ति हमने पढ़ लिए थे, तीनों ने टोटल पांच लोगों ने जो है इस डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का समर्थन किया था, जिसमें चौथा कौन है, जेडी ब्राउन। जेडी ब्राउन द्वारा वर्गीकरण में one place theory very important है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट, रट लेना, याद कर लेना, सौ परसेंट परीक्षा में पूछा जाएगा, ध्यान रखना। जेडी ब्राउन द्वारा वर्गीकरण में one place theory, one place theory को कहते हैं एक स्थान सिद्धांत का प्रतिपादन। सवाल आएगा कि वन प्लेस थ्योरी किस व्यक्ति ने इसे सिद्धांत दिया था, जैसे अभी पढ़ा था ना principle of literary warrant E W Hulme ने दिया था, उसी तरीके से वन प्लेस थ्योरी किसने दी थी, जेडी ब्राउन ने। ये पचास बार सवाल पूछा गया पुराने पेपर में। जेडी ब्राउन ने 1906 में सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन पद्धति का निर्माण भी किया था। वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके सब्जेक्ट चौथी यूनिट में ये पूरा यही है, ध्यान रखना। चौथी यूनिट में सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन है आपका, ध्यान रखना। उसके अंदर हम पूरा सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा ध्यान दें, सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन की खोज कब हुई थी, निर्माण कब हुआ था, 1906 में, और सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन पद्धति किसने बनाई थी, जेडी ब्राउन साहब ने। इस इंपॉर्टेंट नोट को आप समझिए। JD Brown developed three classification scheme for the British libraries, ध्यान रखना। ब्रिटिश लाइब्रेरी, ब्रिटिश पुस्तकालयों के लिए जेडी ब्राउन साहब ने तीन जो है वर्गीकरण पद्धतियों का निर्माण किया था। सबसे पहले वर्गीकरण पद्धतियां, वर्गीकरण पद्धति का कौन थी, वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया था क्वीन ब्राउन क्लासिफिकेशन अठारह सौ चौरानवे में किया था, in collaboration with J M Queen, ध्यान रखना। देखो दो व्यक्ति थे इसके अंदर, एक तो था जे, जे एम क्वीन था और दूसरा था ब्राउन। ब्राउन का मतलब होता है जेडी ब्राउन। इन दोनों ने मिलकर पहले जो है वर्गीकरण पद्धति बनाई थी जिसका नाम था क्वीन। क्वीन का मतलब था जे एम क्वीन, ये व्यक्ति, उसका नाम पीछे वाला नाम आ गया। दूसरा व्यक्ति था जेडी ब्राउन जिसमें ब्राउन आ गया, ठीक है। तो पहले जो वर्गीकरण है इन दोनों लोगों ने मिलकर बनाई थी। कौन से दो लोग, जे एम क्वीन और दूसरा कौन था, जेडी ब्राउन। तो पहले वर्गीकरण पद्धति का नाम था क्वीन ब्राउन क्लासिफिकेशन जो अठारह सौ चौरानवे में बनाई थी, लेकिन ये क्या रही थी, असफल रही थी। ये वर्गीकरण पद्धति क्या रही थी, असफल रही थी। फिर दूसरी वर्गीकरण पद्धति और बनाई थी एडजस्टेबल क्लासिफिकेशन अठारह सौ संतानवे में, ये भी जो है पद्धति क्या रही थी, असफल रही थी। फिर आखिरकार तीसरी वर्गीकरण पद्धति सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन जिसका निर्माण उन्नीस सौ छह में हुआ था।
ये वर्गीकरण पद्धति क्या रही थी भाई? सफल रही थी। जो हमारे चौथी यूनिट के अंदर हम सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, ये जो पद्धति है बाद में सफल रही थी। और हमारे यूनिट चार के अंदर यह सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन का एक अलग से टॉपिक है, जिसका बिल्कुल हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, अलग से विस्तार से पढ़ेंगे। तो जे डी ब्राउन ने तीन लाइफ, तीन क्लासिफिकेशन पद्धति का निर्माण किया था, लेकिन शुरुआत की जो दो वर्गीकरण पद्धतियां हैं वो असफल रही थी और फिर फाइनल में ये जो है क्या रही थी भाई? सफल रही थी। आ गया समझ में? और लास्ट और पांचवा व्यक्ति जिन्होंने क्या किया था भाई, पांचवा व्यक्ति जिन्होंने डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को क्या किया था, सपोर्ट किया था, पांचवा व्यक्ति कौन है भाई? एच ई ब्लिस साहब है, एच ई ब्लिस। तो एच ई ब्लिस के द्वारा वर्गीकरण को वैज्ञानिक तथा तार्किक आधार प्रदान करने के लिए बत्तीस सिद्धांतों, ध्यान रखना कितने सिद्धांत भाई, बत्तीस सिद्धांतों सहित वर्गीकरण को परिभाषित किया था। सवाल आ सकता है भाई बत्तीस सिद्धांत वर्गीकरण के किसने दिए थे? तो बत्तीस सिद्धांत वर्गीकरण किसने दिए थे भाई? ध्यान रखना एच ई ब्लिस ने दिए थे। ठीक है ना भाई। सवाल आएगा तो वर्गीकरण के बत्तीस सिद्धांत किसने दिए थे? एच ई ब्लिस साहब ने दिए थे। एच ई ब्लिस ने 1935 में very important bibliographic classification, very important रट लेना आप, ठीक है। एच ई ब्लिस ने 1935 में बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन का विकास किया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन का विकास 1935 में हुआ था, एच ई ब्लिस के द्वारा हुआ था। और एच ई ब्लिस ने वर्गीकरण के लिए कितने सिद्धांत बताए? बत्तीस सिद्धांत बताए थे। And important, he has written the two books. और एच ई ब्लिस के द्वारा दो महत्वपूर्ण किताब लिखी गई है, ठीक है ना भाई। कौन सी दो महत्वपूर्ण किताब है? पहली है the organisation of knowledge and the system of the sciences, उन्नीस सौ उनतीस में लिखी गई, ठीक है, पहली किताब ये। दूसरा है the organisation of knowledge in libraries and subject approach to books, ये किताब जो है उन्नीस सौ तैंतीस में लिखी गई है। सवाल आ सकता है कि the organisation of knowledge in libraries and subject approach to books, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई? ये दोनों किताबें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों किताबें एच ई ब्लिस के द्वारा लिखी गई हैं, ठीक है। He has developed bibliographic classification in 1935 which is based on certain principle. तो एच ई ब्लिस ने ध्यान रखना बताया था मैंने अभी, बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन की स्थापना किसने की थी ये हमने बताया था, ठीक है। बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन की स्थापना एच ई ब्लिस ने की थी। तो एच ई ब्लिस ने बिब्लियोग्राफिक की स्थापना कब की थी? 1935 में की थी। जो ये बिब्लियोग्राफिक जो क्लासिफिकेशन है ये कुछ सर्टेन प्रिंसिपल मतलब निश्चित सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है, निश्चित सिद्धांतों के ऊपर आधारित है। कौन से निश्चित सिद्धांत है भाई? ये चार सिद्धांत है। एक तो है कॉन्सेंस, दूसरा है सबॉर्डिनेशन, तीसरा है कोलेशन और चौथा है अल्टरनेटिव लोकेशन। ये चार सिद्धांतों के ऊपर जो है ये बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन क्या है, इन चार सिद्धांतों पर आधारित है। ठीक है ना, ये चार सिद्धांत आप एक बार देख लेना। इतना गहरा सवाल तो मुझे नहीं लगता है पूछा जाएगा, लेकिन आपको इतना सा ध्यान रखना है कि बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन की स्थापना किसने की थी? एच ई ब्लिसिव ने। कब की थी? 1935 में की थी। और ये जो पूरी वर्गीकरण पद्धति है ये इन चार सिद्धांतों पर आधारित है। एक तो है कॉन्सिसेंसिस, दूसरा है सबोर्टी सबोर्डिनेशन, तीसरा है कोलेशन कोलो कोलोकेशन और चौथा है अल्टरनेटिव लोकेशन। ठीक है ना। जो भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप ज़रूर हमारा जो प्ले स्टोर में जाकर ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। और जो भी आप यूट्यूब हमारा जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया है। और जो भी आप यूट्यूब चैनल है हमारा O S I for library science, O S I for library science को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। दूसरा देखो भाई, सम, हमने यही टॉपिक शुरू किया था कि पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को हम दो भागों में बांट दिया है। आर एस पारखी ने, आर एस पारखी नामक व्यक्ति ने पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत को दो भागों में बांटा। पहला था डिस्क्रिप्टिव, जिसके डिस्क्रिप्टिव को पांच लोगों ने समर्थन किया था, और हम दूसरा पढ़ रहे हैं भाई डायनेमिक थ्योरी। तो डायनेमिक थ्योरी को हिंदी में कहते हैं गतिमान सिद्धांत। इसका प्रतिपादन किसने किया था भाई? रंगनाथन। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सौ बार आ गया कि डायनेमिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, गतिमान सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था भाई? रंगानाथन ने किया था। और रंगानाथन ने अपनी पुस्तक प्रोलो प्रोलेगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन उन्नीस सौ सैंतीस में गतिमान सिद्धांत दिया था। ये भी मैंने शुरू में ही बता दिया था, वापस देख लो। सवाल आ जाए भाई गतिमान सिद्धांत रंगानाथन ने अपनी कौन सी किताब में दिया, तो उन्होंने अपनी किताब निकाली थी प्रोलोगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, इसका फर्स्ट एडिशन उन्नीस सौ सैंतीस में आया था। उन्होंने इस किताब के अंदर गतिमान सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ठीक है भाई, तो समझ में आ गया आपको डायनेमिक गतिमान, गति, गतिमान या गतिशील कह सकते हैं, गतिशील भी कहते हैं कई बार इसको, तो गतिमान सिद्धांत तो आप डायनेमिक समझ लेना आप इसको। तो डायनेमिक सिद्धांत रंगानाथन के द्वारा उनकी किताब प्रोलोगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में दिया था। सौ परसेंट ये सवाल आपके परीक्षा में पूछा जाएगा, ध्यान रखना, रट लेना अच्छे तरीके से, याद कर लेना।
अब देखिए ये हमारा टॉपिक यहाँ समाप्त हो जाता है, लेकिन फिर भी मैं कल पुराने पेपर को पढ़ रहा था, करीबन पुराने पेपर मेरे पास 50 से 60 है, उसमें मैं जो हमारे सिलेबस के अंदर जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर है उनको मैं अलग से जो निकाल रहा हूँ, उनको मैं टाइप टाइप पर दे रहा हूँ, ताकि जो है एक बार जो है ये एक बार सिलेबस आप पढ़ लो परीक्षा से एग्जाम से पहले। इसी यूट्यूब चैनल पर O S I for library science जो यूट्यूब चैनल पर है उस पर जो मैं प्रीवियस ईयर के रोज करीबन 50 क्वेश्चंस लेकर आऊँगा, ताकि आपको पता चले कि प्रीवियस ईयर के अंदर कैसे सवाल इस टॉपिक में से कितना गहरा सवाल बनाया जा सकता है, ताकि ये चीज़ें आपको भी पता चले। तो आज उसके उसके अंदर जो मैंने देखा था तो इस टॉपिक से संबंधित कुछ और सवाल मेरे सामने आए थे, मैंने कहा ये चीज़ें भी आपके साथ शेयर करूँ ताकि आपको कोई भी सवाल, ऐसा नहीं है कि कोई भी सवाल आपको छूट जाए, मतलब आपको इस तरीके से तैयारी कराएंगे आपको इस चैनल पर कि ताकि आपको कोई समस्या नहीं आए। एक एक चीज़ आपको सिखाएंगे, कैसे सवाल अटेंड करना, कैसे आंसर ढूंढना, ये सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं। ठीक है, सवाल है कि ऑन्टोलॉजी का अर्थ है, एक वर्ड ध्यान रखना ऑन्टोलॉजी। तो ऑन्टोलॉजी का अर्थ क्या होता है? Classification of internet based documents, ध्यान रखना, जिसको हिंदी में कहते हैं इंटरनेट आधारित दस्तावेजों का वर्गीकरण। तो सवाल वहां पर आएगा ऑन्टोलॉजी का अर्थ है, तो ऑप्शन तो ए आ जाएगा classification of internet based document. Option B, B में क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन की जगह नीचे लिख देंगे कैटलॉगिंग, कंफ्यूजन करने के लिए। अब वो सोचेंगे यार classification of internet based document है या cataloguing of internet based document है, तो आपको ऑन्टोलॉजी आते ही याद रख लेना ये क्लासिफिकेशन से जुड़ा हुआ वर्ड है। तो classification of internet based document, इसको ऐसे याद कर लो। ऑन्टोलॉजी का मतलब ये क्लासिफिकेशन से जुड़ा हुआ है, तो classification of internet based document हो गया। ठीक है भाई, अब ऑन्टोलॉजी का संबंध किससे है? तो ऑन्टोलॉजी का जो संबंध है वो है नेचर ऑफ एग्जिस्टेंस, मतलब होता है अस्तित्व की प्रकृति। तो पूछ ले भाई ऑन्टोलॉजी का संबंध, तो ऑन्टोलॉजी का संबंध है नेचर ऑफ जो है एग्जिस्टेंस है, ध्यान रखना, ध्यान दीजिए। अगला जो है इंपॉर्टेंट है, देखो पुस्तकालय वर्गीकरण की हमने तो करीबन पांच परिभाषाएं जो है पढ़ी हैं। मैंने शुरुआत में कहा था पांच लोगों ने अलग अलग पुस्तकालय वर्गीकरण की परिभाषा दी, जिसमें पहला था डब्ल्यू सी बी सेयर। उनको कैसे पहचानोगे? डब्ल्यू सी बी सेयर कौन है? रंगानाथन के गुरु है। रंगानाथन जब लंदन में गए उनके घर पर, उनको क्या दिया? फल, फल को खा लिया। तो फल को के आधार पर व्यवस्थित करना, ये परिभाषा किसने दी थी? डब्ल्यू सी बी सेयर ने। फिर दूसरा हमने पढ़ा था सी ए कट्टर, कट्टर टा आ रहा है, टा का मतलब होता है समान विषय पे दी गई पुस्तकों को इकट्ठा करना। जब इकट्ठा करने की बात है, इसका मतलब ये परिभाषा किसने दी थी? सी ए कट्टर साहब ने।
फिर एक बात है, अगला जो परिभाषा दी थी प्रोफेसर जे एस मिल, तो प्रोफेसर साहब हमेशा क्या बात करते हैं, समय बचाने की बात करते हैं। तो समय बचाने की बात कौन करते हैं, प्रोफेसर जे एस मिल। तो समय बचाने वाली बात अगर जिस परिभाषा में आएगी तो वो क्या हो जाएगा, प्रोफेसर जे एस मिल हो जाएगा। फिर एक परिभाषा दी थी रंगानाथन ने। रंगानाथन की परिभाषा हमेशा ध्यान रखना, किसी भी अंकों को कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना, कृत्रिम भाषा में दर्शाना। जब कृत्रिम भाषा आ जाए तो समझ लेना वो परिभाषा किसने दी थी, रंगानाथन ने दी थी। और लास्ट पांचवी परिभाषा मैं आपको याद दिला दूं, मार्गरेट मान, जो एक महिला का नाम है, और महिला और पुरुष आजकल बिल्कुल क्या हो गए, समान हो गए। तो विषय को समान और असमानता के आधार पर बांटना या वर्गीकरण करना, तो समान असमानता की बात किसने की, महिला ने की। महिला का मतलब मार्गरेट मान, तो मार्गरेट मान की ये परिभाषा। इन पांचों में से एक सवाल आपके परीक्षा के पेपर में छप गया, समझ लीजिए आप, और यही सवाल आपके लिए आगे नंबर लाने के लिए आपको आगे प्रोत्साहन करेंगे। तो पुस्तकालय वर्गीकरण की हमने बहुत सारी परिभाषा पढ़ ली, लेकिन आज आपको एक ज्ञान वर्गीकरण की परिभाषा, ज्ञान का मतलब होता है नॉलेज, ठीक है। लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन पढ़ लिया, लेकिन नॉलेज क्लासिफिकेशन की क्या परिभाषा है कि इसमें विशिष्ट विषय, विशिष्ट विषय का मतलब होता है स्पेशल सब्जेक्ट के साथ साथ वर्ग संज्ञा का समावेश होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है ना, कि जिसमें जो है विशिष्ट विषय के साथ साथ वर्ग संज्ञा का समावेश होता है वो क्या कहलाता है भाई, ज्ञान वर्गीकरण कहलाता है, ध्यान रखना। ज्ञान वर्गीकरण में क्या होगा, सॉरी, ज्ञान वर्गीकरण में क्या होता है कि विशिष्ट विषय के साथ साथ वर्ग संख्या भी होती है, तो समझ लेना ज्ञान वर्गीकरण होता है। इसको याद कर लेना अच्छे तरीके से। और किसी समूह को कृत्रिम अंकों में दर्शाना, मैंने अभी कहा था कृत्रिम अंकों में दर्शाना, कृत्रिम अंकों में अनुवाद करना, ये सब क्या कहलाता है भाई, वर्गीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है भाई, वर्गीकरण कहलाता है, ठीक है भाई। इसी के साथ दोस्तों ये हमारे यूनिट तीसरा, यूनिट थर्ड, यूनिट जो तीसरी है जो आपके नया सिलेबस के हिसाब से, ये यूनिट थ्री का जो है तीस दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है general theory of library classification समाप्त होता है। इस टॉपिक में से करीबन 60 से 70 मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाए अपने मन से, वो अपने नेक्स्ट क्लास में जो है आपको जरूर सॉल्व करवा देंगे। और भी, और भी आपको बिल्कुल फ्री में जो है ऐसे वीडियो देखने हैं आपको, तो आप जरूर मेरे channel O S I for library science उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको सारे वीडियोस के अंदर पता चल जाएगा आपको। तो मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, ठीक है ना, जो आपको पढ़ाना आया हूँ लाइब्रेरी साइंस, जो राजस्थान की जो है स्पेशल जो भर्ती आई है, ठीक है ना, उसके बारे में ये जो हमारा सिलेबस है उसके बारे में चर्चा की है। उम्मीद करता हूँ कि आपका ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया है। आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, क्योंकि आप कमेंट करेंगे तब मुझे पता चलेगा कि आपको कितना मज़ा आ रहा है। ज़रूर जो है इसी चैनल पर हम जल्द है मिलने वाले हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और स्पेशली thanks Kamal ji sir का, उन्होंने बिल्कुल जो है मेरे मेरे कार्यशैली को, मेरे टीचिंग शैली को, मेरे पहल को उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित किया। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कमलजीत सर को। ठीक है, तो thank you very much for watching this video and with this class. Thank you very much.